આજથી બે હજાર ચોવીસના કેલેન્ડર વર્ષની શરૂઆત તો થઈ છે અને બે હજાર ત્રેવીસનું વર્ષ પણ ઘણું સારું રહ્યું છે, પરંતુ હવે બે હજાર ચોવીસના વર્ષમાં શું ખાસ ધ્યાન રાખવાનું છે અને કયા રોકાણના સેક્ટર છે કે જેના પર ફોકસ રહી શકે છે તેની વાત કરવા જોડાયા છે સીએનબીસી બજારના મેનેજિંગ એડિટર Anuj Singhal. अनुज जी, स्वागत है आपका CNBC बाजार में। और सबसे पहले तो बस यही बताइए कि 2024 के लिए जो निवेश निवेशक है उनका क्या निवेश का मंत्र होना चाहिए?
2024 का एक मंत्र लेकर चल रहा हूँ, गेट रिच, अमीर बनिए। भारतीय मार्केट एक बहुत बड़े बुल मार्केट में है, उस बुल मार्केट में पार्टिसिपेट करिए, घबराइए मत। मार्केट्स में डिक्लाइंस आएंगी, मैं अभी भी बता रहा हूँ कि मार्केट में डिक्लाइन आएगी। एक डिक्लाइन की शुरुआत शायद हमने फ्राइडे से ही देख ली है। पॉसिबल है कि ये जनवरी में एक फर्स्ट हाफ में थोड़ी सी करेक्शन आ जाए मार्केट में, ये भी पॉसिबल है। लेकिन अपने अच्छे शेयर्स को आइडेंटिफाई करके रखिए और हर गिरावट में खरीदिए, क्योंकि मुझे लग रहा है कि लार्ज कैप का मूव अभी काफ़ी पेंडिंग है। चौबीस हज़ार से पच्चीस हज़ार भी पॉसिबल है। ऑब्वियसली बीच बीच में मैं फिर कह रहा हूँ कि बीच बीच में करेक्शन आएंगी। आ, और एक चीज़ का ध्यान रखिए, अच्छी क्वालिटी के स्टॉक्स पर फोकस करिए, थोड़ा सा अपने आप को पुअर क्वालिटी स्टॉक से बचा कर रखिए।
लेकिन अनुज जी ज़रा ये भी बताइए कि 2024 में कौन सी थीम यहाँ से हमें निवेश के लिए काम कर सकती दिख सकती है?
2024 में मैं कह रहा हूँ आपको दो थीम्स पर फोकस करना है। दो थीम्स मेन है, एक है ग्लोबल और दूसरी हश्ता है लोकल। और उसका मैं आपको दोनों का कारण बताता हूँ। जैसा आपने कहा ही, लोकल थीम रहेगी यहाँ पर अर्निंग्स, और ग्लोबल थीम रहेगी फेड रेट, रेट कट और सॉफ्ट लैंडिंग।
करेक्ट।
ये यूएस में मेरे ख्याल से सबसे बड़ा क्यों रहने वाला है और ये पूरी की पूरी दुनिया को एक इम्पैक्ट करने वाला है, उसका कुछ हिस्सा शायद हमने ऑलरेडी प्ले कर लिया है, कुछ हिस्सा प्ले हमको करना है। तो आपको क्या करना है, आपको ये दोनों की दोनों थीम्स प्ले करनी है इस साल। अब इन दोनों थीम्स को कैसे प्ले किया जाएगा इसका भी मैं तरीका बता देता हूँ। पहले आते हैं ग्लोबल थीम पर, और ग्लोबल थीम पर मैं तीन सेक्टर्स पर फोकस करने वाला हूँ। सबसे पहला है IT. क्यों? क्योंकि अगर इंटरेस्ट रेट कट होगा यूएस में तो वैल्यूएशन पर इम्पैक्ट करेगा, और अगर सॉफ्ट लैंडिंग होगी यूएस में और रिसेशन नहीं आएगा तो कंपनियों के लिए मैक्रो पॉजिटिव है ये। और ये कॉम्बिनेशन जो है वैल्यूएशन का रीसेट और मैक्रो पॉजिटिव, ये बहुत बड़ा पॉजिटिव रहने वाला है। हालांकि एक चीज़ मैं फिर बता दूं, ग्यारह तारीख को इन्फोसिस और टीसीएस दोनों नंबर्स लेकर आने वाले हैं और हो सकता है कि ये नंबर्स आपको फिर ख़राब लगे कंपेरेटिवली। आप कहेंगे कि जितनी तेज़ी हुई है उसके हिसाब से, बिल्कुल ये बात मार्केट जानता है कि शायद इस क्वार्टर के नंबर्स भी अच्छे ना हो, लेकिन ये जो थीम है ये अगले मतलब इस साल के लिए, जो पिछले क्वार्टर के नंबर्स थे उसके लिए नहीं है। दूसरा मेटल्स। मेटल्स में हमने एक बहुत बड़ी तेज़ी देखी है और एक सुपर साइकिल की तरफ हम बढ़ रहे हैं, उसका मुझे एक इंडिकेशन लग रहा है और मुझे लग रहा है कि मेटल्स में शायद आप बहुत वेल्थ क्रिएट करेंगे इस साल। मेटल्स में खेल, अ, Investment का अप्रोच यही होता है कि आप एंट्री लें और उसके बाद एक स्टॉप लॉस रखें पाँच से दस परसेंट का। अगर वो लग गया तो बैड लक, नहीं लगा तो वो आपको एक लाइफ की बड़ी ट्रेड देगा। उसके बाद आपको अपना ट्रेडिंग स्टॉप लॉस एडजस्ट करते रहना। और तीसरा केमिकल्स, दो महीने से हम एक चीज़ कह रहे हैं दिवाली के टाइम से कि केमिकल्स में एक बास्केट बनाइए, केमिकल्स में आपको बहुत पैसा बनने वाला है इस साल। तो ये हो गई ग्लोबल थीम। अब आइए आप डोमेस्टिक थीम पर। डोमेस्टिक थीम में क्या चलेगा? डोमेस्टिक थीम में एनीथिंग रिलेटेड टू जो आपको बाहर दिख रहा है। सड़क पर निकल जाइए, एयरपोर्ट पर चले जाइए, किसी भी कहीं भी चल जाइए, आपको क्या दिख रहा है? हर जगह कंस्ट्रक्शन हो रही है। कंस्ट्रक्शन, इंफ्रास्ट्रक्चर, मैन्युफैक्चरिंग, यहाँ पर फोकस करिए और बस अच्छी क्वालिटी के स्टॉक में फोकस करिए, हाई डेट वाली कंपनियों से बचिए और इसमें आप फोकस करिए इंफ्रास्ट्रक्चर मैन्युफैक्चरिंग से जुड़ी कोई भी कंपनी उठा लीजिए, कोई भी अच्छी कंपनी उठा लीजिए, आपको पैसा बना के देगी। कैपिटल गुड्स, यहाँ पर तीन चार अच्छे नाम, उनमें ही रिस्ट्रिक्ट रखिए अपने आप को। रियल एस्टेट, और रियल एस्टेट में आप बस तीन चार खराब नाम छोड़ देना, उसके अलावा कोई भी रियल एस्टेट स्टॉक उठा लेंगे, उसने आपको 2023 में पैसा बना के दिया और 2024 में भी रियल एस्टेट बड़ा पैसा बना के आपको देने वाला है। हम अभी मिड साइकिल तक भी नहीं पहुंचे हैं रियल एस्टेट में। पावर में बहुत पैसा बनने वाला है, एनटीपीसी, बाकी टाटा पावर, इन सब में आपने मूव्स देखे ही हैं। पीएफसी, आरईसी में किस तरीके के मूव्स रहे हैं, मेरे ख्याल से 2024 में भी वो कंटिन्यू करेगा।